मुजफ्फरपुर जिला के सरैया थाना क्षेत्र के मोती चौक के समीप झाड़ी से एक चौदह वर्षीय किशोर का पुलिस ने शव बरामद किया। झाड़ी में शव होने की सूचना पर शव को देखने के लिए ग्रामीणों की भीड़ जुट गई। शव की पहचान मोती चौक महमदपुर बाया निवासी स्वर्गीय दीपक गुप्ता के 14 वर्षीय पुत्र तेजस उर्फ चंदन गुप्ता के रूप में किया गया। घटना के संबंध में बताया जाता है कि किशोर 4 जून के शाम से घर से लापता था। मंगलवार को परिजनों ने गुमशुदगी का आवेदन सरैया थाना को सौंपा था। मृतक किशोर के घर से 400 मीटर की दूरी पर झाड़ी में शव पड़ा हुआ था। इस संबंध में सरैया थाना के इंस्पेक्टर जेपी सिंह ने आपसी रंजिश में कुछ साथियों द्वारा हत्या करने की आशंका जताई, जबकि परिजन के अनुसार किशोर की हत्या मोबाइल के लिए करने की बातें बताई। सरैया पुलिस ने एफएसएल की टीम के निरीक्षण के बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया है। मृतक तीन भाई में माझिल था। शव की पहचान होते ही परिजनों में कोहराम मच गया। D11TV के लिए सरैया से शशि भूषण सिंह की रिपोर्ट।